हेलो दोस्तों, मैं सोनवीर सिंह EAD के ऑनलाइन पोर्टल पर आप सभी का welcome करता हूं। बच्चे वीडियो को सभी शेयर करेंगे और सभी लाइव बनेंगे, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे वीडियो को और सभी लाइव बनेंगे। संजय, विनय, रंजीत, अशोक, सुनील, मोहम्मद यूसुफ, भाई वीडियो को शेयर करेंगे सभी और सभी लाइव बनेंगे मेरे दोस्तों, ठीक है। तो साउंड क्लियर है एवरीवन? स्टार्ट किया जाए। साउंड क्लियर है? तो ये आपका बच्चा 7:30 पर स्टार्ट होता है, ठीक है ना। टेस्ट सीरीज है आपकी 7:30 पीएम पर स्टार्ट होता है। टेस्ट सीरीज है नॉन टेक और टेक्निकल प्लस में कंप्यूटर, तो तीनों सब्जेक्ट रहते हैं इसमें आपके, जितना भी नॉन टेक का आपका पोर्शन है। तो स्टार्ट किया जाए भाई, आप लोग तैयार हो? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलो आंसर भी आने लग गए। चलो भाई अब वीडियो को शेयर कर दो। तो पहला क्वेश्चन है, और ध्यान रखें बच्चे 6 एम पे मॉर्निंग में आपका हिंदी का मॉक टेस्ट चल रहा है, तो उसे भी अटेंड करा करें, ठीक है ना। जब पढ़ना ही है तो अच्छे तरीके से पढ़ें, तो वो मॉक टेस्ट चल रहा है वहां भी अटेंड करा करें उसे। तो पहला क्वेश्चन है, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, ठीक है। राठौर Raman Sir अपडेट कर देंगे आपको कम्युनिटी पे, ठीक है ना, अपडेट कर देंगे। चलो मदर चाइल्ड क्लाउड, तो बच्चे first gives birth to the second, पहला क्या देता है, बर्थ देता है सेकंड वाले को। ऐसी क्लाउड किसको बर्थ देगा, रेन को। ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा पहले का। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू बतानी है। सभी वीडियो को शेयर करेंगे और जहां थोड़ा टाइम टेकन क्वेश्चन होगा वहां टाइम लेंगे, और बाकी स्पीड से चलते रहो, ठीक है, स्पीड से चलते रहो। तो यहां देखेंगे 5 से 11 हो रहा है, कितना प्लस के 6 ऐड हो रहा है। 11 से 19 हो रहा है, प्लस के 8 ऐड हो रहा है, और 19 से 29 हो रहा है तो प्लस के 10 ऐड हो रहा है, तो कितने का डिफरेंस आ रहा है, 2 का। तो यहां पे आगे कितना ऐड हो जाएगा भाई, प्लस के 12, तो 9 2 11, 2 1 3 4, 41 आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन ऑप्शन सी हो जाएगा। सब कुछ क्लियर है ना भाई, सब कुछ क्लियर चल रहा है। चलो तो देखो मुंबई है तो एम कितने पे आता है, 13 पे, यू आता है 21 पे, एम 13 पे आता है और बी 2 पे आता है, ए 1 पे, आई 9 पे, तो एल 12 पे, टी 20 पे, एल 12 पे, ए 1 1 पे और जेड 26 पे और एच आता है बच्चे 8 पे। तो यहां पे देखोगे दोस्तों 13 से 12 हो रहा है, एक कम हो रहा है, 21 से 20 हो रहा है, एक कम हो रहा है, 13 से 12 हो रहा है, एक कम हो रहा है, 2 से 1 हो रहा है, एक कम हो रहा है, 1 से 26 हो रहा है, एक कम हो रहा है, 9 से 8 हो रहा है, एक कम हो रहा है। ऐसी डी आता है 4 पे और एक कम करेंगे सी, सी 3 पे क्या आ जाएगा सी, सी किसमें आ रहा है, 2 में आ रहा है। चेक करेंगे लास्ट वाला, आई, आई आता है 9 पे, 9 में से एक कम करेंगे 8, तो 8 पे क्या आएगा एच, तो ऑप्शन सी आपका आंसर जाएगा। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे भाई, वीडियो को शेयर करेंगे। अगला क्वेश्चन सेवन फाइव हाँ सेवन फाइव एट फोर से फाइव थ्री सिक्स टू हो रहा है, तो यहाँ पे कितना कम हो रहा है भैया, यहाँ पे चार से यहाँ पे दो कम हो रहा है, आठ से छह हो गया दो कम हो रहा है, पांच से तीन हो गया दो कम हो रहा है, सात से पांच हो गया दो कम, यानी कि टू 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 कम हो रहा है। तो यहां से दो कम करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, ये एक हो जाएगा। सात में से दो कम करोगे पांच हो जाएगा, छह में से दो कम करोगे चार हो जाएगा, चार में से दो कम करोगे तो चौबीस इक्यावन आ रहा है। ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन चलेंगे, यहां पे स्मार्ट को कोड करा गया है, स्मार्ट को कोड करा गया है, ठीक है, स्मार्ट को कोड करा गया है तो एस आता है नाइनटीन पर और एम आता है तेरह पर, ए एक पे आता है, आर अठारह पर आता है बच्चे, टी ट्वेंटी पे, क्यू सत्रह पे, ओ पंद्रह पे, वाई पच्चीस पे और टी ट्वेंटी पे, आर अठारह पे। तो यहां पे देखोगे उन्नीस से सत्रह हो गया तो कितना माइनस के दो कम हो रहा है, और यहां पे तेरह से पंद्रह, कितना तेरह से पंद्रह हो गया तो प्लस के टू हो रहा है, यहां पे कितना हो रहा है प्लस के टू, और यहां ए से कितना हो गया है, कहां गए हम लोग, हाँ यहां पे माइनस के टू कम हो रहा है, और फिर यहां पे देखोगे यहां पे प्लस के टू हो रहा है, और यहां पे फिर माइनस के टू हो रहा है, यहां पे फिर माइनस के टू, यानी कि माइनस टू चल रहा है, फिर प्लस टू चल रहा है, फिर माइनस के टू चल रहा है, फिर प्लस के टू चल रहा है। भाई वीडियो को शेयर करेंगे, कोई शेयर क्यों नहीं कर रहा है, कोई शेयर क्यों नहीं कर रहा है? तो चलो अब यहां पे माइनस टू, पहले में माइनस टू करोगे, पी पी आता है सोलह पे, सोलह में से दो कम करोगे तो चौदह, चौदह पे क्या आ जाएगा भाई, एन आ जाएगा, एन आ रहा दो में, ठीक है। लास्ट वाला चेक कर लेते हैं, ई, ई कितने पे आता है, पांच पे आता है, और पांच में से दो कम करोगे सी, तो ऑप्शन डी आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आज की टेस्ट सीरीज में नया क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को मैं समझा देता हूं। जो ये पॉइंट है, ये पॉइंट देखना है यहाँ पे आपको, जो ये पॉइंट आ रहा है ना बच्चे, ये जो बिंदु आ रहा है, पॉइंट आ रहा है, किसके अंदर आ रहा है, एक तो स्क्वायर इसके अंदर आ रहा है, स्क्वायर के अंदर, और एक रेक्टेंगल के अंदर आ रहा है, ठीक है ना। अगर मैं इस डायग्राम को उल्टा सीधा करके रखता हूं तो ये पॉइंट सिर्फ रेक्टेंगल और स्क्वायर के अंदर ही आना चाहिए। देखो पहले वाला चेक करेंगे तो यहां रख सकते हैं ना हम इसे, यहां पे रख सकते हैं तो यहां आ जाएगा। इसमें बताओ मेरे को रेक्टेंगल और स्क्वायर में कहां रख सकते हो इसमें, तो इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। इसमें बताओ मेरे को रेक्टेंगल और स्क्वायर में कहां रख सकते हो, अगर यहां रखोगे तो ट्रायंगल भी आ रहा है, इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। इसमें कहां रख सकते हो, तो यहां पे कहीं भी नहीं रखा जाएगा, यहां रखोगे तो ट्रायंगल भी आ रहा है, ठीक है ना, यहां रखोगे तो ट्रायंगल भी आ रहा था, इसलिए तीनों ऑप्शन नहीं होंगे। ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। छठे का ए होगा रे संजय मोहम्मद यूसुफ।
गेट इट एवरीवन ये जो पॉइंट है, पॉइंट किसके अंदर है? रेक्टेंगल और स्क्वायर के अंदर है। तो फिगर में क्वेश्चन आंसर फिगर में बस वही देखना है जहां पॉइंट आप स्टेबल कर सकते हो स्क्वायर और रेक्टेंगल के अंदर, वर्ग और आयत के अंदर, ठीक है। तो ए आएगा, गेट इट, डी नहीं आएगा रे, डी नहीं आएगा। ये आज न्यू क्वेश्चन था, न्यू क्वेश्चन था, ठीक है, न्यू क्वेश्चन, ये आपके एग्जाम में पुराने टाइम में पूछा गया था ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, गेट इट भाई, वीडियो को शेयर करेंगे। छह, तो यहां पे देखो भाई ऑप्शन चलना है आपको, क्या चलना है भाई, ऑप्शन चलना है। तो यहां इसका मतलब क्या हो गया, प्लस की जगह इंटू रखना है और 16 की जगह 4 रखना है, 4 की जगह 16, तो 4 की जगह तो 16 कर देंगे यहां पे, और भैया 16 और क्या है, प्लस की जगह इंटू कर देंगे, इंटू की जगह प्लस, तो यहां पे प्लस हो जाएगा, यहां पे क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और प्लस की जगह क्या हो जाएगा, इंटू हो जाएगा, और 16 की जगह क्या कर देंगे, 4, तो ये तो बहुत ज्यादा बैठेगा, ऑप्शन ए इसलिए कैंसिल हो जाएगा। प्लस की जगह इंटू करना है, 2 की जगह 4, 4 की जगह 2 करना है। तो ऑप्शन बी आप चेक करेंगे, तो ऑप्शन बी देखेंगे पहले, तो प्लस की जगह इंटू, इंटू की जगह प्लस, तो यहां प्लस, यहां पे इंटू कर देंगे, और चार, दो की जगह चार, दो की जगह चार, चार की जगह दो कर देंगे। तो भैया ये कितना हो रहा है, चार दूनी आठ और छह चौदह, ऑप्शन बी भी कैंसिल हो गया। अब ऑप्शन सी चेक करोगे तो यहां पे प्लस की जगह इंटू करना है और चार की जगह छह, छह की जगह चार, तो प्लस की जगह इंटू, इंटू की जगह प्लस, तो यहां पे इंटू कर देंगे और छह चार को बदल देंगे तो यहां पे चार हो जाएगा, यहां पे छह हो जाएगा। जो छह दूनी बारह और चार सोलह, सोलह इक्वल टू सोलह आ जाएगा, तो ऑप्शन सी आपका सेटिस्फाई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे ऑप्शन सी, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। यहां पे दी गई श्रृंखला एक सीरीज दी गई है, तो उसमें देखना है बच्चे तेरह दो सौ अस्सी की, चौदह दो सौ सैंतीस की, पंद्रह दो सौ छिहत्तर की। तो देखो ना तो ये डिवाइड करेगा, ना ये डिवाइड करेगा, ना ये डिवाइड करेगा। दो सौ बहत्तर को बारह सोलह से डिवाइड करोगे तो कितना सोलह वन टाइम जाएगा, तो कितना सोलह सत्ते एक सौ बारह, तो सत्रह बार चला जाएगा, यानी कि सोलह दो सौ बहत्तर को डिवाइड करेगा तो ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, बाय ऑप्शन चलना है, बाय ऑप्शन भाई वीडियो को शेयर करेंगे तो पहला ऑप्शन यहां पे टिक कर दें, तो यहां पे पहला ऑप्शन रख रहे हैं हम, पहले ऑप्शन की वैल्यू, ठीक है। तो यहां देखेंगे बच्चे सोलह चौका चौसठ होता है और ये सोलह, तो ये तो गलत हो जाएगा, ठीक है ना। जिधर इसका मुंह खुला होता है उधर वैल्यू बड़ी आनी चाहिए। तो यहां सेकंड वाला बी ऑप्शन चेक करेंगे, तो यहां पे देखोगे भैया सोलह चौका चौसठ और चार से सोलह बार, तो ये बिल्कुल सेटिस्फाई हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दो सात सोलह, दो सात सोलह उनतीस, क्या दो सात सोलह उनतीस, तो यहां देखोगे मेरे दोस्तों तो यहां पे कितना ऐड हो रहा है सर, यहां पे प्लस के पांच ऐड हो रहा है, यहां पे कितना नौ ऐड हो रहा है, नौ सात सोलह, तो यहां पे कितना हो रहा है, यहाँ पे तेरह ऐड हो रहा है, तो एक डिफरेंस का डिफरेंस निकाल लोगे चार, यहाँ पे चार ऐड हो रहा है तो यहाँ पे भी चार, तेरह और चार सत्रह, सत्रह ऐड करोगे उनतीस में, नौ सात सोलह, दो एक तीन चार, फोर्टी सिक्स आ जाएगा। ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे मिसिंग टर्म निकालनी है आपको, क्या निकालना है? मिसिंग टर्म निकालनी है मेरे दोस्तों। तो देखो लॉजिक कैसे लग रहा है, आठ तेरह दस है, ठीक है ना, तो यहाँ से यहाँ कितना ऐड हुआ है प्लस के टू, और दस से तेरह कितना हुआ है प्लस के थ्री। ऐसे ही सात बारह नौ है, ठीक है ना, यहाँ से यहाँ कितना ऐड हुआ है प्लस के टू, और नौ से बारह में कितना ऐड हुआ है प्लस के थ्री। ऐसे ही यहाँ पे दस पंद्रह और ये क्वेश्चन मार्क है, तो भैया यहाँ से ऐड करेंगे दस में कितना दो ऐड करना है तो कितना हो जाएगा दस और दो बारह, और यहाँ कितना ऐड होना चाहिए था थ्री, तो कितना आ जाएगा ट्वेल्व आ जाएगा। ऑप्शन बी आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। ये मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, तो आपको स्ट्रॉन्ग का कोड निकालना है, तो जी का देखना है पहले, जी का, जी पे देखो वन जीरो पे जी आ रहा है क्या, वन ये हो गया, जीरो ये हो गया, जी आ रहा है, ठीक है। और वन थ्री पे देखो एन आ रहा है क्या, वन थ्री पे एन, तो वन ये हो गया, थ्री ये हो गया, एन नहीं आई आ रहा है, तो ऑप्शन ए कैंसिल हो जाएगा। ठीक है भाई, वीडियो को शेयर करेंगे, अभी हंड्रेड प्लस नहीं हुए, ठीक है ना, तो ऑप्शन ए कैंसिल हो जाएगा। दूसरा देखेंगे टू वन पे जी आ रहा है क्या, टू वन पे, तो टू ये हो गया, वन ये हो गया, तो जहाँ ये दोनों लाइन मिलेंगी जी आ रहा है। टू जीरो पे देखेंगे एन आ रहा है क्या, तो टू ये हो गया, जीरो ये हो गया, एन आ रहा है क्या, आ रहा है। और एट सिक्स पे देखेंगे ओ आ रहा है नहीं आ रहा, एट ये हो गया, सिक्स ये हो गया, ओ आ रहा है क्या, ओ आ रहा है, ठीक है। टू डबल टू पे देखेंगे आर आ रहा है क्या, डबल टू पे, तो टू ये हो गया, टू ये हो गया, आर ये आ रहा, ठीक है भाई। और सेवन नाइन पे देखेंगे टी आ रहा है नहीं आ रहा, सेवन ये हो गया, नाइन ये हो गया, जहाँ ये मिलेंगे तो टी भी आ रहा है। और ये चेक और कर ले, सिक्स सेवन पे एस आ रहा है क्या, सिक्स ये हो गया, सेवन ये हो गया, तो एस भी ये आ रहा, तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये डाइस का क्वेश्चन है, ठीक है ना, डाइस का क्वेश्चन है, वो कह रहा है ए के अपोजिट क्या आएगा। तो बच्चे मैंने बताया था एक वन कॉमन ट्रिक होती है, एक टू कॉमन ट्रिक होती है, एक नो कॉमन ट्रिक भी होती है, ठीक है ना। नो कॉमन में हेल्प लेते हैं हम किसकी, स्टैंडर्ड डाइस की और जनरल डाइस की लेते हैं। तो यहाँ पे वन कॉमन ट्रिक लगेगी, तो दोनों में कॉमन देखिएगा क्या आ रहा है, बी कॉमन आ रहा है, और वहाँ से कैसे चलना है, घड़ी की सुई की दिशा में चलना है, घड़ी की सुई की दिशा में क्लॉकवाइज चलना है। तो पहले में बी से स्टार्ट करेंगे तो बी के बाद क्या आएगा सी, और सी के बाद क्या आएगा ए आएगा। दूसरे में भी बी से स्टार्ट करेंगे, जो कॉमन होता है उसी से स्टार्ट करते हैं, तो बी के बाद डी आएगा और डी के बाद क्या आ जाएगा ई। और जो रिमेनिंग बचा तो कहाँ तक छह नंबर होते हैं, यानी कि ए से एफ तक होंगे लेटर्स इसमें, तो बी के अपोजिट क्या आ जाएगा एफ, तो ए के अपोजिट पूछ रहा है तो ए के अपोजिट क्या आ जाएगा ई आ जाएगा। ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा।
ठीक है, अरे बेरोजगार अविनाश, देखो सर अपडेट कर देंगे आपको, कम्युनिटी पे अपडेट कर देंगे बच्चे, ठीक है ना, आप परेशान ना होइएगा। अगला क्वेश्चन है, बिंदु ए से सीमा दक्षिण पूरब दिशा में सात मीटर चलती है, तो भैया दक्षिण पूरब दिशा कौन सी होगी रे, यही तो होगी, ये होगी सात मीटर चली। फिर वहाँ से कह रहा फिर पश्चिम में चौदह मीटर चलती है, तो पश्चिम ये हो गया चौदह मीटर ये चल दी, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, फिर उत्तर पश्चिम में सात मीटर, तो उत्तर पश्चिम में सात मीटर ये चल दिया, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, अंत में वह पूरब की ओर चार मीटर, तो अंत में पूरब की ओर चार मीटर चलती है, ठीक है। तो वो कह रहा है तथा बिंदु बी पर, ये बिंदु बी हो गया, और कहां से चलना शुरू कर रहा था, बिंदु ए से चलना शुरू कर रहा था, तो ए और बी के बीच की ये डिस्टेंस बतानी है आपको, ये डिस्टेंस कितनी होगी भैया, यहां से यहां तक टोटल कितनी है, चौदह है, तो ये चार है, तो ये कितनी बचेगी, दस, तो दस मीटर आ जाएगी। ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। लड़कों की एक पंक्ति में यदि ए बाईं ओर से दसवें स्थान पर है वह बी दाईं ओर से, ए तो बाईं ओर से दसवें पर और बी दाईं ओर से नौवें स्थान पर खड़ा है तथा आपस में अपना स्थान बदलने पर ए बाईं ओर से पंद्रहवां हो जाता है, तो स्थान आ जाता है। तो पंक्ति में लड़कों की संख्या बतानी है। तो आपको देखो मैं शॉर्टकट दे देता हूं इस टाइप के क्वेश्चन का, क्या इस टाइप के क्वेश्चन का मैं आपको शॉर्टकट देता हूं। कैसे, ऐसे देखो, यहां पे देखो, ध्यान से देखो, ए का नया स्थान, यहां लिखो ए का नया स्थान, ठीक है ना, new place of A plus B का स्थान, प्लस बी का स्थान, बी का स्थान और माइनस के वन, माइनस के वन इसमें। तो ए का नया स्थान कौन सा था, पहले दसवें पे था, बाद में कितना हो गया पंद्रह, तो पंद्रह ही हो गया। बी का स्थान कौन सा है नौ, तो पंद्रह प्लस के नौ और माइनस के क्या है वन, तो नौ और पंद्रह कितना हो गया चौबीस, और चौबीस माइनस एक करोगे तो कितना आ जाएगा तेईस आ जाएगा। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए तेईस आ जाएगा। Very good Sandeep Kushwaha, Sanjay, very good भाई, वीडियो को शेयर करेंगे। अगला क्वेश्चन, ठीक है, अगर किसी बच्चे को समझ में नहीं आ रहा है तो फिर मैं डिटेल में ही बता दूंगा इसे। अगला क्वेश्चन है, यदि बीते हुए कल से दो दिन पहले अगर मैं रेफरेंस डे ले लूं, यहां पे आज ले लिया मैंने, क्या आज रेफरेंस डे ले लिया, तो बीता हुआ कल ये हो गया, दो दिन पहले ये हो गए, दो दिन पहले क्या था रविवार था, यहां पे क्या था भाई रविवार था। वो कह रहा अपने आने वाले कल, तो कल ये हो गया तीन दिन बाद, तो एक दो और तीन, तीन दिन बाद कौन सा दिन होगा, तो रविवार, सोमवार, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनिवार और इतवार। तो यहां कौन सा होगा भैया, फिर से रविवार होगा, फिर से रविवार होगा, संडे होगा। ऑप्शन सी आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। एक फोटो की ओर इशारा करते हुए विजय ने कहा, एक फोटो की ओर इशारा करते हुए विजय ने कहा वह मेरे भाई की बहन के पिता की पुत्री है, तो उस फोटो की महिला विजय से कैसे संबंधित है? तो अब तो ये क्वेश्चन आपकी प्रैक्टिस में आ गए होंगे। तो कौन है भैया, सिंपल सा क्वेश्चन है, तो सिस्टर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मिस्टर प्रकाश, क्या मिस्टर प्रकाश के परिवार में उनकी पत्नी और उनके दो शादीशुदा, तो भैया दो तो वो हो गए पति पत्नी प्लस दो शादीशुदा बच्चे, तो चार ये हो गए, दो उनके बच्चे, दो उनकी बहुएं हो गई, चार वो हो गए, जिसमें एक भाई के पास दो बच्चे हैं प्लस के दो, ठीक है ना, दूसरे के पास कोई बच्चा नहीं है, तो परिवार में कुल सदस्यों की संख्या कितनी हो गई, चार और दो छह और दो आठ, कितने हो जाएंगे, आठ मेंबर हो जाएंगे, आठ मेंबर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां पे आपको नंबर ऑफ स्क्वायर बताने बच्चे, तो आप नंबर ऑफ स्क्वायर बताएंगे, क्या नंबर ऑफ स्क्वायर बताएंगे? तो आप यहां देखो जहां मेरा पेन चल रहा है, इस वाले स्क्वायर को देखेंगे, इस वाले को, एक तो ये हो गया और इसके अंदर ये दो लाइन खींच दी, तो एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, चार और एक पांच तो ये हो गए, चार और एक पांच तो ये हो गए, बाकी बनेगा क्या, बाकी एक ये हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है ना। तो पांच प्लस के एक और एक ये हो गया बड़ा वाला, तो पांच प्लस के एक, पांच और दो सात, कितने हो जाएंगे, सेवन हो जाएंगे। ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन फिगर दिया है और ये जो इमेज दी है ये किसमें छिपी हुई है, ये किसमें छिपी हुई है, देखो यहां छिपी हुई है, ये रही, यहां पे ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई वीडियो को शेयर करेंगे। मुहावरा शब्द किस भाषा का शब्द है? तो मुहावरा जो शब्द है वो अरबी भाषा का शब्द है। किसका है? अरबी भाषा का शब्द है। ध्यान रखेंगे किसका शब्द है, अरबी भाषा का। इसका अर्थ क्या होता है, मुहावरे का अर्थ क्या होता है भाई? अर्थ होता है इसका अभ्यास करना। क्या होता है? अभ्यास करना होता है। उर्दू में क्या होता है इसका अर्थ? अगर मैं उर्दू में बात करूं तो उर्दू में इसका अर्थ होता है मुहाबिरा। क्या मुहाबिरा इसका अर्थ होता है, पूछ लिया जाता है उर्दू में भी। और हिंदी में इसका अर्थ होता है मुहावरा, हिंदी में इसका अर्थ होता है मुहावरा। क्लियर है? तो ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ए के उच्चारण में भैया कहां से ए का उच्चारण कहां से होता है, ठीक है ना, ए का उच्चारण कहां से होता है वो बताना आपको, ठीक है ना। तो देखो ए का उच्चारण कहां से होता है, कंठ तालव्य से। वर्णमाला पढ़ा है हमने बड़े अच्छे से, तो कंठ तालव्य भी बोल देते हैं इसे। अगला क्वेश्चन, जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र होता है उन्हें कहते हैं, जिन वर्णों का किन्हीं बिना किसी की सहायता के होता है उन्हें क्या बोलते हैं, तो उन्हें स्वर बोलते हैं। व्यंजनों का उच्चारण स्वर की सहायता से होता है, और ये स्वर मैंने आपको बताए थे, आ हो गया, आ हो गया, ई, ई, उ, उ, री, ए, बड़ी ए और अ, औ, ये हो गए, ठीक है? ऑप्शन डी आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रस्तुत विकल्पों में से लोकोक्ति को पहचानिए। तिल का लड्डू बनाना, घाट घाट का जूस पीना, टेढ़ी उंगली से अचार निकालना, तो ये तो तीनों गलत हो जाएँगे। आ बैल मुझे मार, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आ बैल मुझे मार, ठीक है ना। देखो ध्यान देंगे, लोकोक्ति क्या होती है बच्चे? लोकोक्ति वो चीज होती है लोगों द्वारा कहा गया कथन। लोकोक्ति क्या होती है? लोगों द्वारा कहा गया कथन। जब लोग अपने अनुभव को आकर्षक उक्ति में प्रकट करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं? लोकोक्ति बोलते हैं। क्लियर है? ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भाई वीडियो को शेयर करेंगे सभी। जहाँ एक ही शब्द शब्द एक से अधिक बार आए तथा भिन्न भिन्न अर्थ हो तो वहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है? तो बच्चे वहाँ पे कौन सा होता है? यमक अलंकार होता है। काली घटा का घमंड घटा, तो घटा का दोनों जगह प्रयोग अलग, मतलब अर्थ अलग अलग है। एक बादल के मतलब से, ठीक है ना, और एक कहां कम होने के मतलब से। अगला क्वेश्चन चलेंगे, निम्नलिखित में, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा का मौखिक रूप है? तो भैया भाषा का ओरली चीज कौन सी है, ठीक है ना। जैसे वाद विवाद हो गया, जैसे हम बचपन में अंत्याक्षरी खेला करते थे, अंत्याक्षरी हो गए, संवाद हो गए, भाषण हो गए, परिचर्चा हो गई, कहानी हो गई, ठीक है ना, किसी को कहानी सुनाना, चुटकुले सुनाना, गप्पे मारना, ये सारे क्या होते हैं? मौखिक रूप होते हैं। तो क्या आ जाएगा? परिचर्चा आ जाएगा। क्या आ जाएगा? परिचर्चा आ जाएगा। वाचन हो गया, वाद विवाद हो गया, घटना वर्णन हो गए, तो ये सारे समाचार हो गए, ठीक है ना, ये सारे क्या होते हैं? मौखिक रूप होते हैं। अगला क्वेश्चन चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सही शब्द को पहचानिए। क्या सही शब्द को पहचानिए? षड्यंत्र, षड्यंत्र, षड्यंत्र को पहचानना है आपको। क्या षड्यंत्र को पहचानना है? तो ध्यान देंगे ऑप्शन डी आपका सही शब्द है षड्यंत्र का। अगला क्वेश्चन भाई वीडियो को शेयर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह खाता होगा, इस वाक्य में की क्रिया किस काल की होगी? तो वह खाता होगा, क्या भैया? वह खाता होगा, तो कौन सा काल होगा? होगा, होगी, ये किसमें आएँगे? ये भविष्य काल में आते हैं। किसमें आते हैं? भविष्य काल में आते हैं। तो वह खाता होगा, भैया खाया नहीं खाया, बट संदेह है हमें उस पर। संदेह तो क्या हो जाएगा? संदिग्ध वर्तमान, हाँ संदिग्ध, संदिग्ध, संदिग्ध वर्तमान काल हो जाएगा, ठीक है ना, संदिग्ध हो जाएगा, संदिग्ध। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, पाठक शब्द का बहुवचन बताना है। तो पाठक शब्द का बहुवचन क्या होता है भाई? पाठकगण होता है, पाठकगण। अगला क्वेश्चन, वह जल्दी चला गया ट्रेन पकड़ सके। वह जल्दी चला गया ताकि ट्रेन पकड़ सके, या वह जल्दी चला गया और ट्रेन पकड़ सके?
या फिर वह जल्दी चला गया इसलिए ट्रेन पकड़ सके, वह जल्दी चला गया कि ट्रेन पकड़ सके, वह जल्दी चला गया ताकि ट्रेन पकड़ सके। तो ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, रिक्त स्थान भी आते हैं आपके, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, इन शब्दों में से कौन सा शब्द चंद्रमा का समानार्थी कौन समानार्थी है? समानार्थी बोले तो बच्चे पर्यायवाची कौन सा है? पर्यायवाची कौन सा है? तो चंद्रमा का है कौन सा? इंदु, ठीक है ना, इंदु। और जो अंशु और ये जो रश्मि है, अंशु और रश्मि किसके होते हैं? ये किरण के पर्यायवाची होते हैं, किरण के समानार्थी शब्द होते हैं। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, विघ्न का समानार्थी। तो विघ्न क्या होता है बच्चे? बाधा होती है। विघ्न क्या होता है? बाधा होती है, बाधा। तो इसका समानार्थी शब्द कौन सा हो जाएगा? अंतराय हो जाएगा, अंतराय। अंतराय हो गया, बाधा हो गया, बाधा ध्यान रखना, बाधा भी आ जाता है। खलल हो गया, क्या? खलल हो गया। तो ये किसके? विघ्न के समानार्थी यानी कि पर्यायवाची शब्द हैं। अगला क्वेश्चन, बांगरू भाषा ज्यादातर कौन से राज्य में बोली जाती है? तो बच्चे ये उस क्षेत्र में बोली जाती है जहां भूमि, ठीक है ना, जहां भूमि शुष्क, कौन सी? शुष्क एवं उच्च भूमि हो, उच्च भूमि, उसी नाम से पड़ा है आपका बांगरू। तो ये कहां बोली जाती है? हरियाणा में बोली जाती है। कहां पे? हरियाणा में। ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से गुरु शब्द का स्त्रीलिंग, तो गुरु शब्द का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? गुरुवाइन। ऑप्शन बी आपका आंसर जाएगा, गुरुवाइन हो जाएगा, ठीक है ना। पुल्लिंग और ये स्त्रीलिंग और पुल्लिंग तो मैंने पढ़ाए थे आपको, गुरुवाइन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, दूर के ढोल सुहावना लगना, तो इस मुहावरे का सही अर्थ बताना आपको। ढोल की, ढोल की ध्वनि दूर से ही अच्छी सुनाई पड़ती है, या अनदेखी वस्तु बहाना, या कानों सुनी बात पर विश्वास करना, या पर निंदा अच्छी लगना। तो आप देख रहे हो दूर के ढोल सुहाने लगना, ठीक है ना। जब तक आपने कोई चीज नहीं देखी है वो दूर से तभी तक अच्छी लगती है, जब आप उसे देखते हो तब आइडेंटिफाई कर पाते हो कैसी है। तो अनदेखी वस्तु बहाना, ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे, अगला क्वेश्चन, खिलौना शब्द का मूल शब्द क्या है? मूल शब्द क्या है? तो खेल प्लस औना होता है। औना मेरे दोस्तों इसमें क्या है? प्रत्यय है। क्या है? प्रत्यय है, ठीक है ना। और खेल क्या है? मूल शब्द है, ठीक है ना। धातु या क्रिया, धातु या क्रिया में तो लगते हैं, क्या धातु या क्रिया में तो प्रत्यय लगते हैं। क्लियर है। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें कौन सा शब्द वायु का समानार्थी नहीं है? तो भैया वायु का समानार्थी समर नहीं होता, अनिल भी होता है, मारुत भी होता है और समीर भी, समीर भी होता है। गेट it everyone, clear है भाई इतना। और समर किसका होता है? ये होता है युद्ध का, समर होता है युद्ध का पर्यायवाची। क्लियर है। अगला क्वेश्चन चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्या निकालना है आपको? सिनोनिम देखना है, सिनोनिम यहाँ पे, ठीक है ना। सिनोनिम, डिनाई, डिनाई का मतलब क्या होता है? मना करना, यानी कि रिफ्यूज आ जाएगा। दूसरे में क्या है? एब्यूज, क्या है? एब्यूज, एब्यूज मतलब मतलब डांटना किसी को, ठीक है ना, डांटने के फॉर्म में आता है तो स्कोन आ जाएगा, स्कोन। ऑप्शन सी सिनोनिम पूछ रहा है, ठीक है ना, पर्यायवाची। अगला ये हैं आपके एंटोनिम्स, क्या है एंटोनिम्स? वेनरेशन, तो वेनरेशन का क्या हो जाएगा बच्चे? डिसरेस्पेक्ट। यहां पे एंटोनिम निकालना है तो डिसरेस्पेक्ट। वेनरेशन क्या होता है? आदर करना, यानी कि सम्मान करना, और यहां क्या होता है? सम्मान ना करना, अनादर करना। इंसोलेंट क्या है? इंसोलेंट का, ठीक है, इंसोलेंट का देखेंगे तो सभी वीडियो को शेयर करो भाई, बच्चे बहुत कम लाइव हैं, देखो आपके लिए इतनी मेहनत करी जा रही है, आप लोग बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हो, ठीक है ना। तो इंसोलेंट का होता है बच्चे घमंडी होता है एक, और इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? हम्बल हो जाएगा, विनम्र हो जाएगा। अगला question, a number of ships, ठीक है ना, शिप्स ये मैंने बताए थे आपको वन वर्ड में, तो क्या होता है? फ्लीट होता है, जहाजों का जो बेड़ा बोला जाता है, ठीक है। अगला है one who compiles a dictionary, जो डिक्शनरी को कंपाइज करता है तो लेक्सिकोग्राफी बोला जाता है उसके, ऑप्शन बी वन वर्ड था। अगला क्वेश्चन, ठीक है, a flog a dead horse, to flog a dead horse, तो इसका मतलब क्या होता है? Attempt to do the impossible, ठीक है ना, किसी इंपॉसिबल चीज को अटेम्प्ट करना, ठीक है ना, इंपॉसिबल चीज को अटेम्प्ट करना, इंपॉसिबल चीज का टारगेट लेना, ठीक है ना। जैसे आपने बहुत से लोग देखे होंगे, तेरे लिए तो मैं तारे तोड़कर ला दूंगा, तो वही क्या होता है? To flog a dead horse होता है। अगला है to show a clean pair of heels, heels, तो इसका क्या हो जाएगा बच्चे? टू एस्केप हो जाएगा, निकलना, बाहर निकलना, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलेंगे, निम्नलिखित में कौन सा एक न्यूक्लियॉन नहीं है? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और पैसिट्रॉन। क्या पैसिट्रॉन नहीं होता? न्यूट्रॉन भी होता है, न्यूट्रॉन भी होता है और प्रोटॉन भी होता है और इलेक्ट्रॉन भी होता है। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, सीसा पेंसिल के निर्माण में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है? ग्रेफाइट का, सीसा का, कार्बन का या अभ्रक का? तो किसका करा जाता है? ग्रेफाइट का करा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस शहर को सिटी ऑफ गोल्डन गेट कहा जाता है? सिटी ऑफ गोल्डन गेट कहा जाता है। तो बच्चे कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो सैन फ्रांसिस्को, फ्रांसिस्को को कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस फसल को प्लांटेशन क्रॉप कहा जाता है? प्लांटेशन क्रॉप कहा जाता है तो वो नारियल को, कपास को या चावल को या गन्ना को? या गन्ना को। तो बच्चे वो किसे कहा जाता है? गन्ना को। ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चलेंगे, दाद की बीमारी, जो दाद हो जाते हैं हमारी बॉडी पे, दाद की बीमारी निम्नलिखित में से किस प्रकार की होती है? बैक्टीरियल होती है या प्रोटोजोआ होती है या वायरल होती है या फंगल होती है? तो वो होती है बच्चे फंगल। जो दाद हो जाता है हमारी बॉडी पे, आपने देखे होंगे वो निशान से बन जाते हैं, तो वो किस क्या होता है? फंगल होता है। ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एनआईएस का पूर्ण रूप क्या है? नेशनल नेशनल इन्फेक्शन डिजीज सेमिनार या नेशनल इरिगेशन शेड्यूल या नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल या नेशनल इंफॉर्मेशन सेक्टर। तो ये क्या होता है बच्चे? नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल होता है। ऑप्शन सी आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस फसल को प्रति हेक्टेयर सर्वाधिक जल की आवश्यकता होती है? अगर बच्चे यहाँ पे धान होता तो धान हो जाता, बट यहाँ पे धान है नहीं, तो उसके उसके बाद किस पे आती है? गन्ना पे बात आती है, गन्ना पे। क्योंकि दोनों में डिफरेंस क्या होता है, धान की खेती ऐसी होती है उसमें पानी हमें रखना ही पड़ता है, और गन्ना की खेती ऐसी होती है उसमें अगर पानी ना भी होगा तब भी चलता है, ठीक है ना। अगर खेत सूख गया है और फिर भी पानी दो तो वो फिर भी बना रहता है। धान का ये सीन नहीं है, ठीक है ना। धान में चौबीस घंटे पानी चाहिए, तो अब इसमें धान तो है नहीं, जिसे मूजी बोल देते हैं कहीं कहीं, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सीमेंट की खोज किसने की थी? तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, जोसेफ एस्पीडन ने की थी। ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के कक्ष का आकार कैसा है? हाइपरबोलिक, वृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार या पैराबोलिक? तो बच्चे कैसा है? दीर्घ वृत्ताकार। ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। आज भी 150 प्लस आपने नहीं पहुंचाया, कोई बात नहीं है, ठीक है ना, कोई बात नहीं है दोस्तों। बट मैं अब ये कहना चाहूंगा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है और सिलेक्शन इसी में लेना है, ऐसा नहीं है तैयारी बार बार करनी है। जिस वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो उसी में आपकी एक सीट कंफर्म होनी चाहिए। ऐसा ना भाई अगले साल देख लूंगा, हो सकता है भैया अगला साल आए ना, ठीक है ना, कब वैकेंसी ना आए, चली गई चार पांच साल को, तो बैठे रहो उसके भरोसे। तो आपको सिलेक्शन इसी वैकेंसी पे लेना है, ये नहीं सोचना वैकेंसी कम है, तुम्हें कितना चाहिए, सिर्फ एक वैकेंसी चाहिए, उसके लिए फाइट करना है, दिन रात एक कर देना है बच्चे। अगर तीन चार महीने ना सोओगे तो क्या बिगड़ जाएगा। मेहनत करना, दाब के करना है, इतनी मेहनत करना है कि कुछ बचे ही नहीं, ठीक है। तो सेशन कैसा लगा आपको, अपना अपना फीडबैक देंगे और ऑफलाइन कमेंट करके भी बताया करेंगे दोस्तों, ठीक है। और हिंदी का सेशन सुबह को छह बजे रहता है, बड़े बेहतरीन क्वेश्चन चल रहे हैं उसमें, ठीक है ना, मॉक टेस्ट चल रहा है, अगर वो आपने मिस कर दिया तो हो सकता है हिंदी का बहुत कुछ मिस कर दो आप, ठीक है। तो सभी लाइव रहा करो सुबह को भी और इस टाइम भी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, इसके बाद आपका कंप्यूटर सेशन है बाय उमेश सर, ठीक है। सभी लाइव रहेंगे और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे। Thank you so much.
Hello student, सभी लोग पहले तो शेयर कीजिएगा, सभी लोग शेयर कीजिएगा। मैंने आपको बताया ना कि Raman Sir क्लास कब लेंगे, सर आपको अपडेट कर लेंगे, ठीक है। आपकी क्लासेस कब होगी टेक्निकल की, इसके लिए सर आपको अपडेट कर लेंगे। तो आप सभी लोग पहले आप सभी लोग पहले तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, बहुत कम स्टूडेंट लाइव रहते हैं और इस क्लास को कंटिन्यू करने के लिए आप लोगों के ही वजह से क्लास अब कंटिन्यू हो पाएगी। चलेगा, तो हम लोग ज़्यादा समय नहीं लेंगे, सीधे हम लोग चलते हैं बच्चे अपने टॉपिक की ओर कि आज हम लोग कौन-कौन से क्वेश्चंस पढ़ने वाले हैं और कौन से क्वेश्चंस आपको यहाँ पर आज दिखने वाले प्रैक्टिस में, ठीक है। और आपको जहां भी डाउट होता है तो आप लोग जरूर उसके बारे में कमेंट्स बॉक्स में लिखकर भेजेंगे, कमेंट्स बॉक्स में सभी क्वेश्चनों के बारे में आप लोग लिखकर भेजेंगे, ठीक है। चलेगा, हम लोग बढ़ते हैं। चलेगा सभी लोग बच्चे, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ गया। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने आ चुका है, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा आपका? तो वर्ड फाइल क्या होती है? डॉक्यूमेंट होती है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या आता है हमारा? अगला क्वेश्चन दिया गया question number two, MS Excel में करेंसी का ऑप्शन जो हमें किस बार में देखने को मिलता है। यदि हम लोग एमएस एक्सेल पर काम कर रहे हैं तो हमें जो करेंसी का ऑप्शन होता है बच्चा, ये कहां पर देखने को मिलता है? कुछ दिक्कत आ रही है? चलो just one minute, just one minute चलेगा, ठीक है। तो हमें जो करेंसी का ऑप्शन देखने को मिलता है ये कहां पर मिलता है आपका? तो फॉर्मेटिंग टूल बार में। कहां पर मिलेगा आपका ये? तो फॉर्मेटिंग टूल बार के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट चलेंगे। आपको एक्सेल में प्रिंट प्रीव्यू देखना हो तो उसके लिए कौन सी शॉर्टकट की होगी? एक्सेल में प्रिंट प्रीव्यू देखना है तो उसके लिए आपको कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करना होगा? क्वेश्चन नंबर जो थ्री दिया गया, तो यहां पर आप क्या करोगे? कंट्रोल प्लस एफ टू का प्रयोग करिएगा। अगर आपको प्रिंट प्रीव्यू देखना है तो आपको क्या करना है बच्चे, आपका शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एफ टू। और नहीं तो आपको अगर मैं बात करूं मेन्यू बार में, तो मेन्यू बार में कहां पे जाओगे आप लोग? मेन्यू बार में आप लोग पेज लेआउट में जाओगे और वहां पर प्रिंट टाइटल करके दिखेगा आपको, समझ या प्रिंट आपको टाइल्स करके दिखेगा। तो यहां पर जाके भी आप लोग क्या कर सकते हो, प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हो। जो आप एक्सेल सीट तैयार कर रहे हो वहां पर आपको प्रिंट प्रीव्यू देखने का मौका मिल जाएगा, ठीक है। चलेगा, इंटरनेट से जुड़े बच्चा प्रत्येक वेब सर्वर एक होता है, तो क्या होते हैं बच्चे आपके ये? तो ये आईपी एड्रेस से जुड़े होते हैं, यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल से जुड़े होते हैं, ठीक है। जो वेब सर्वर होता है आपका कनेक्टेड टू आपका किससे? इंटरनेट, जो आपका आईपी एड्रेस से जुड़ा होता है। चलिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा आप लोग, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। शब्द में जो डिफॉल्ट अलाइनमेंट होता है वो आपका क्या आता है? डिफॉल्ट अलाइनमेंट, जब भी हम लोग वर्ड में काम करते हैं या अगर मैं कहीं पे कोई पावर पॉइंट अगर टेक्स्ट बॉक्स के अंदर काम कर रहा हूं तो जो डिफॉल्ट बच्चा आपका अलाइनमेंट आएगा वो क्या आएगा? वो हमेशा से आपको बाएं तरफ दिखेगा। समझ कौन से दिखेगा आपको? तो लेफ्ट हैंड साइड दिखेगा। डिफॉल्ट आपको हमेशा कहां दिखता है? डिफॉल्ट आपको तो ये दिखता है लेफ्ट हैंड साइड। चलेगा, जो पहला ग्राफिक वेब ब्राउजर था वो किसके द्वारा बनाया गया था? कल भी बताया मैंने कि पहला जो आपका ग्राफिक वेब ब्राउजर ये जो तैयार किया गया था ग्राफिक, समझ लो, तो ये तैयार किया गया था आपका मार्क एंडरसन के द्वारा। किसके द्वारा बच्चा आपका? तो मार्क एंडरसन के द्वारा किया गया था। इसे तैयार मार्क एंडरसन के द्वारा किया गया था। सभी लोग वीडियो को लाइक भी करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। मैंने आपको एक चीज कही कि प्रैक्टिस क्लास जहां भी मिलती है, जब भी मिलती है, बिल्कुल आप लोग क्लास दीजिएगा। आपने अपनी तैयारी अच्छे लेवल पे कर रही है, कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा, ठीक है। अब जिन बच्चों को सवाल है तो वो सवाल ही करते रहेंगे, लेकिन आप लोग बिल्कुल प्रैक्टिस पेपर में आपको एग्जाम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन दिए गए, तो किसी भी क्लास को मिस मत करिएगा, समझ लो। इससे आपका सिलेक्शन होना है, ठीक है, आपका सिलेक्शन होना है प्रैक्टिस पेपर से, तो आप लोगों को रेगुलर क्लास में बने रहना, ठीक है। चलिएगा, किसी भी स्लाइड शो को शुरू करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी कुंजी का प्रयोग करना होगा? तो अभी मैंने स्लाइड शो शुरू करा, उसके लिए मैंने F5 press करा करंट साइड से, तो मुझे शिफ्ट प्लस F5 का प्रयोग करना होगा, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है बच्चे। यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट दिया गया कि स्टार्ट मेन्यू में कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। तो कई बार बता चुका हूं मैं इस क्वेश्चन के बारे में। यदि आप लोग स्टार्ट मेन्यू का प्रयोग करेंगे, स्टार्ट मेन्यू को ओपन करना है तो हमें या तो क्या देगा, हमारी कीबोर्ड में जो विंडोज लोगो वाली की होती है, यानी उसको प्रेस करिए, या आपको दे देगा विन की। क्या दे देगा आपको, विन की प्रेस करिएगा, या कंट्रोल प्लस ई एस सी का प्रयोग करेगा। ये तीन चीज मैंने आप लोगों को न जाने कितनी बार बताया हुआ, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Question number nine, range A two से आपको डी ट्वेल्व के लिए सेल रेफरेंस क्या होगा? क्वेश्चन दिया गया what will be बच्चा आपका cell reference for the range A two, यहां पर डी आपका ट्वेल्व, ठीक है। तो यहां पर ए टू से लेकर डी ट्वेल्व तक के लिए सेल्फ जो आपका रेफरेंस होगा तो वो क्या होगा आपका ए टू कॉलन डी ट्वेल्व होगा, समझ रहे हो, ए टू कॉलन बच्चा आपका डी ट्वेल्व होगा, ठीक है ना। ये हो गया हमारे कॉलम ए बी सी डी, और ये हो गया हमारे क्या बच्चा आपका पंक्तियां यानी कि रो। ए ट्वेल्व से ए वन से लेकर, अच्छा ए टू से लेकर कहां की बात की गई आपका डी ट्वेल्व तक। तो यहां पर इसको रेफरेंस को अगर मुझे सेट करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, उसके लिए मुझे A two colon D twelve लिखना होगा। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दिया गया एक ग्राफिक जिसे वर्ड प्रोड्यूस बच्चा आपका, ठीक है, डॉक्यूमेंट में डाला जा सकता है और एमएस वर्ड में डिफॉल्ट रूप से मौजूद होता है, उसे कहा जाता है। तो ये होता है हमारा क्लिप आर्ट, ये एमएस वर्ड में पहले से ही मौजूद होता है। ये क्या होता है आपका, तो यहां पर क्या किया गया, graphic that can be insert into the word process बच्चा आपका डॉक्यूमेंट में इसे क्या कर दिया जाता है, डाल सकते हैं, और ये एमएस वर्ड में डिफॉल्ट रूप से पहले से प्रेजेंट होता है। चलेगा, टेक्स्ट की दिशा बदलने के लिए साइड बार में किस डेक का प्रयोग किया जाता है? टेक्स्ट की दिशा बदलने के लिए आपसे पूछा जाता है यहां पर लिब्रा ऑफिस राइटर की बात कर रहा है। ये क्वेश्चन आपका लिब्रा ऑफिस राइटर से जुड़ा हुआ है, समझो। जहां डेक की बात करेगा, साइड बार की बात करेगा, तो लिब्रा ऑफिस राइटर की बात कर रहा है, लिब्रा ऑफिस कैल्क की बात कर रहा है, या लिब्रा ऑफिस इंप्रेस की बात कर रहा है। साइड बार आपको कहां पे देखने को मिलता है? तो ये लिब्रा ऑफिस के अंदर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो हम लोग बात करेंगे यहाँ पे प्रॉपर्टी में जाना होगा, हमें टेक्स्ट की दिशा बदलने के लिए कहां पर जाना होगा? प्रॉपर्टी में जाना होगा। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, टेक्स्ट में चयनित बच्चा आपको कट करने के लिए शॉर्टकट की। अब देखिएगा टेक्स्ट जो चयनित टेक्स्ट को कट करने के लिए, यानी कि सिलेक्टेड टेक्स्ट को कट करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है आपकी? कंट्रोल प्लस एक्स होती है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दिया गया आपका, ये रहा अगला क्वेश्चन। आपको कर्सर की स्थिति पर वर्तमान कॉलम को ब्रेक करना है। आपको क्या करना है? कॉलम को ब्रेक करना है। तो बच्चा कॉलम पर जाने के लिए, या सॉरी बच्चा आपका ब्रेक कर अगले कॉलम पर जाने के लिए कौन सा बटन आपको प्रेस करना होगा या कौन सी शॉर्टकट की का आपको प्रयोग करना होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस एंटर का प्रयोग करेंगे, जिसे मैंने आपको बताया था कंट्रोल प्लस रिटर्न की भी बताया था। कहां पर? एमएस वर्ड के अंदर। आपको कर्सर की वर्तमान स्थिति से अगर डायरेक्ट दूसरे सीट पे जाना है, दूसरे बच्चा पेज पे जाना है, तो आपको क्या करना होगा, कंट्रोल प्लस एंटर की का प्रयोग करेंगे तो आप डायरेक्ट दूसरे पेज पर पहुंच जाओगे। पेज वन से नया पेज आपका खुल जाएगा। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विशिष्ट वेब पेज की बच्चा लोकेशन को पहचानता है? विच ऑफ द फॉलोइंग बच्चा आपका identify the location of specific आपका वेब पेज। निम्नलिखित में से कौन विशिष्ट वेब पेज की लोकेशन को पहचानता है? तो यहां पर सही आंसर क्या आएगा हमारा? बिल्कुल आपका वेब एड्रेस। यहां पर क्या आएगा? तो वेब एड्रेस इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, यहां पर क्या दिया गया, फॉर्मेट सेल का जो डायलॉग बॉक्स आप लोग ओपन करना चाहोगे तो उसके लिए शॉर्टकट की कौन सी होती है? इसके लिए शॉर्टकट की आपकी control plus shift plus F का प्रयोग करेंगे तो भी आपका ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। फॉर्मेट, यदि मुझे सेल में कोई फॉर्मेटिंग करनी है, मुझे सेल में बच्चा आपका नंबर लॉक्स लाना, आपका काउंट लाना, कुछ भी करना मुझे, तो मुझे एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा। कौन सा? फॉर्मेटिंग सेल का डायलॉग बॉक्स। उसके लिए control plus shift plus F का प्रयोग करूंगा या कंट्रोल प्लस वन का प्रयोग करूंगा। समझ रहे हो? क्वेश्चन नंबर 15 का बिल्कुल सही आंसर होगा आपका कंट्रोल प्लस वन का प्रयोग करके भी मैं ऐसा कर सकता हूं, ठीक है।
नेक्स्ट चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। कंट्रोल मेन्यू में स्थित होता है, यहां पर दिया गया वेयर इज द आपका control menu located. Control sorry बच्चा आपका कंट्रोल मेन्यू स्थित होता है, कहां पर स्थित होता है? टाइटल बार में, स्टेटस बार में, मेन्यू बार में या नन ऑफ एबव, इनमें से कहीं पर नहीं। आपसे पूछा गया कंट्रोल आपका मेन्यू, कंट्रोल मेन्यू कहते किसे? तो ये कहा जाता है आपका मिनिमाइज को, मैक्सिमाइज को या रिस्टोर, जहां पर क्लोज का ऑप्शन, इन्हें हम लोग क्या कहते हैं? कंट्रोल बटन। और ये हमें कहां पर देखने को मिलता है? बिल्कुल सही आंसर, जिन बच्चों ने यहां पर टाइटल बार आंसर दिया उनका बिल्कुल राइट आंसर है। जो क्वेश्चन आपके सामने है उस क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर क्या होगा? टाइटल बार होगा। यहीं पर क्या मिलता है हमें? तो यहां पर क्विक एसेस टूल बार देखने को मिलता है। यहीं पर क्या मिलता है हमें? तो यहां पर हमें डॉक्यूमेंट नेम मिलता है, यहीं पर प्रेजेंटेशन नाम मिलता है, यहीं पर हमें बच्चा जो फाइल नेम होगी वो देखने को यहीं पर मिलता है। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। किसी डॉक्यूमेंट में, समझ लो, किसी डॉक्यूमेंट में किसी टेक्स्ट को एक स्थान से हटाकर दूसरी जगह कॉपी किया जा सकता है, किस माध्यम से देखते हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा? कैन एनी बच्चा आपका text document be copied from the one place to another place. यहां से मुझे हटाना है और दूसरी जगह उससे क्या करना है? एडजस्ट करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा? यहां से बिल्कुल हटाना है मुझे, यहां से मुझे यानी कि अगर मेरा पेज वन में है तो पेज वन से हटाकर पेज टू में, या अगर मेरी इस फाइल में है और दूसरी फाइल में मैं उसे ले जाना चाहता हूं, सत्रह का सी, बिल्कुल बढ़िया। पहले मैं उसे कट करूंगा फिर पेस्ट करूंगा, और उसके लिए पहले मुझे प्रोसेस क्या करनी पड़ेगी? फर्स्ट तो मैं इसे सिलेक्ट करूंगा, समझ लो, पहले मैं उतने कंटेंट को सिलेक्ट करूंगा, कंट्रोल प्लस एक्स का प्रयोग करूंगा और दूसरी जगह वहां पर क्या कर लूंगा, कंट्रोल प्लस we का प्रयोग करूंगा। तीन शॉर्टकट की का प्रयोग करना है मुझे। एक तो मैं शिफ्ट प्लस बच्चा आपका राइट जो हमारा क्या होगा नेविगेशन की होती है उसका प्रयोग करके सिलेक्ट कर दूंगा डेटा जितना मुझे यहां से हटाना है। उसके बाद कंट्रोल सी करूंगा तो कॉपी हो जाएगा, कंट्रोल एक्स करूंगा तो वो कट हो जाएगा और वहां पर मुझे कंट्रोल we का प्रयोग करना है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। डीएलपी का पूरा नाम क्या है? यहां पर दिया गया DLP, what is the full form. Computer बच्चा आपका कंप्यूटर की बात करेंगे हम लोग, अलग अलग टर्म्स होते हैं, अलग अलग फुल फॉर्म होते हैं। तो कंप्यूटर भाषा में डीएलपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Digital lighting processing. Digital lighting processing इसका फुल फॉर्म होगा। ये मैंने आपको बताया, आप लोगों को ये वन जो आपके फुल फॉर्म है ना, ये आपको याद रखना है। ए बी सी डी जितने भी आपके होंगे उन सबसे आपको याद रखना है। चलो शेयर कीजिएगा, एक बार देखते हैं आप लोगों की ताकत कितनी है बच्चा। यहाँ पर डेढ़ सौ प्लस तो करिएगा, आप लोगों को डेली कहते हैं कि डेढ़ सौ प्लस बच्चे होने चाहिए लाइव क्लास में। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। यहां पर क्या दिया गया कि दुनिया का पहला नेटवर्क माना जाता है, समझ लो दुनिया का पहला नेटवर्क माना जाता है तो आपका कौन सा माना जाता है बच्चा आपका? तो ये माना जाता है आपका अपारनेट माना जाता है, ठीक है ना, अपारनेट को माना जाता है। चलिएगा नेक्स्ट चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। किसी भी डोमेन नेम के, किसी भी डोमेन नेम के अंतिम तीन अक्षर दर्शाते हैं। व्हाट इज द आपका last three character in the domain name represent, ये क्या दर्शाते हैं? तो ये दर्शाता है क्या, यहां पर राइट आंसर आएगा आपका ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, ऑर्गेनाइजेशन के बारे में दर्शाता है, ठीक है। किसी भी डोमेन नेम मैंने आपको बताया ना, जैसे dot com, dot E D U करके आता है आपका, डॉट इन आता है, समझ लो। तो लास्ट के तीन कैरेक्टर क्या दर्शाते हैं? तो वो आपके ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, संगठन के बारे में बताता है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर पर प्रयोग होता है, यहां पर क्या दिया गया, सॉरी मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर कहां पर यूज किया जाता है? तो चेक में किया जाता है, यानी कि बैंक चेक, बैंक का जो चेक होता है, एम आई सी आर की बात करी थी मैंने, समझ लो एम आई सी आर की बात करी थी कि जो मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर का प्रयोग किया जाता है तो कहां पर किया जाता है आपका ये, समझ लो। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, ए बिल्कुल सही आंसर बनता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, एमएस एक्सेल की वर्कबुक या फाइल का विस्तार होगा, एक्सटेंशन की बात की गई, एमएस एक्सेल के वर्कबुक का जो फाइल विस्तार होगा वो क्या होगा, dot X L S X होगा, ठीक है, यानी कि डी आपको बिल्कुल सही आंसर दिखेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे, वर्ड में गो टू ऑप्शन आपको कहां पर देखने को मिलता है? अगर आप लोग एमएस वर्ड में काम कर रहे हो तो आपको गो टू ऑप्शन कहां पे देखने को मिलता है? तो ये मिलता है आपको कहां पर, एडिट के अंदर। और एडिट में भी कहां पे मिलेगा, जहां पर आप लोगों को समझ लो होम टैब के अंदर, समझ लो होम टैब में जाइएगा, होम टैब में जैसे रिबन खुलेंगे तो वहां पर आपको फाइंड दिख जाएगा, रिप्लेस दिख जाएगा और गो टू दिख जाएगा। ये तीनों चीजें आपको एक साथ एडिट ब्लॉग में दिखेगा। पूरी की पूरी कहानी आप लोगों को पहले समझाई हुई है, ठीक है। नेक्स्ट चलेंगे क्वेश्चन नंबर 24। एचटीएमएल का नाम आपने सुना और इसमें जो एल आपको परसेंट यहां पर दर्शाता है वही चीज है आपकी, ठीक है। तो एचटीएमएल क्या आपकी, ये एक वेब लैंग्वेज है। ये क्या बच्चा आपका वेब लैंग्वेज होती है। एचटीएमएल का फुल फॉर्म भी आप लोग कमेंट्स में लिखते रहेंगे, आप लोग कमेंट्स बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में एचटीएमएल का फुल फॉर्म भी भेजते रहेंगे, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, सेल पॉइंटर को अगली सीट पर ले जाने के लिए मुझे कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करना होगा? सेल पॉइंटर को, सेल पॉइंटर को बच्चा आपका अगली सीट में ले जाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? कंट्रोल प्लस पेज डाउन का प्रयोग करना होगा। कंट्रोल प्लस किसका? पेज डाउन का। बहुत बढ़िया आंसर बिल्कुल चलेगा, आंसर देते रहेगा। यहां पर दिया गया डॉट नेट, डॉट नेट बच्चा आपका डोमेन नेम का प्रयोग होता है। डॉट नेट डोमेन नेम का आपका प्रयोग होता है, तो किसके लिए होता है? आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, जब भी आप लोग कोई फाइल को या कोई भी बच्चा आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तो आपको कहता है कि डॉट नेट आपको जरूरत पड़ेगी कि डॉट नेट का ये बच्चा आपको सामने सब आपके सिस्टम में नहीं है, आपको इसको डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्या होगा बच्चा आपका नेटवर्क प्रोसेसिंग होता है। ये क्या होता है? नेटवर्क संसाधन, यानी कि अगर मैं कोई एप्लीकेशन को अपने पीसी पे डाउनलोड करता हूं तो उसके लिए सपोर्ट के लिए क्या होता है आपके डॉट नेट, यानी कि ये इंटरफेस आपका प्रदान करता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, किसी भी जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है सामान्य रूप से दर्शाए गए निम्न में से डोमेन नेम में प्रयुक्त होगा। डॉट ईडीयू, ईडीयू का मतलब क्या होगा आपका? एजुकेशन होता है। डॉट ईडीयू यानी कि आपका एजुकेशन। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, समय समय पर फाइल रिकॉर्ड को जोड़ना, बदलना और हटाना क्या होता है आपका? तो इसे कहेंगे हम लोग बच्चा क्या? अपडेटिंग कहेंगे। इसे क्या कहा जाता? अपग्रेड नहीं, अपडेट करना। मैंने अपडेट कर लिया, यानी कि कल हमारे ऑफिस में क्या काम हुआ और आज मैंने उसमें नई चीज जोड़ दी, तो मैं अपडेट कर रहा हूं, मैं अपग्रेड नहीं कर रहा हूं, अपडेट कर रहा हूं उस चीज को, समझ रहे हो? चलेंगे नेक्स्ट बढ़ेंगे। पूरे डॉक्यूमेंट को एक साथ सिलेक्ट करने के लिए कौन सी की, जितने भी यहां पर मेरा कंटेंट है उस सभी कंटेंट को मैं एक साथ सिलेक्ट करना चाहूंगा तो कंट्रोल प्लस ए का प्रयोग करूंगा, ठीक है। और मुझे कोई सिलेक्टेड यानी ये कर्सर से आगे जो डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है इससे आगे मुझे सिलेक्ट करना, तो क्या करूंगा, शिफ्ट की को प्रेस करते हुए आपका राइट एरो, यानी कि मैं क्या करूंगा आपका शिफ्ट प्लस ये वाला एरो क्या करूंगा, प्रेस करता जाऊंगा, तो जितना कंटेंट मुझे चाहिए मैं उसको क्या कर लूंगा, आपका सिलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद कट कॉपी पेस्ट जो भी करना आपको, ठीक है। चलेगा, बहुत बढ़िया। पांच स्टूडेंट और चाहिए 50 प्लस करने के लिए। इनमें से कौन सी मेमोरी आपकी नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है, यानी कि स्थायी मेमोरी नहीं है, सॉरी नहीं है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी नहीं है आपकी, स्थायी मेमोरी नहीं है आपकी, कौन सी? रैम। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो रैम इसमें स्थायी मेमोरी नहीं है। चलेगा, इंटरनेट पर आप लोग काम कर रहे हो तो आपको अगर जूम करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की कौन सी होगी? इंटरनेट पर काम करते हुए आप लोगों को चार आवश्यक की बताई थी, हर बार बताता हूं, इन चार की को याद करिएगा। पहला आपका कंट्रोल प्लस, कौन सा? प्लस वाला साइन, इससे आप लोग क्या करोगे, जूम कर सकते हो। इससे क्या कर सकते हो आप, जो भी वेब पेज खुलेगा उसे जूम कर सकते हो, ठीक है। कंट्रोल प्लस आपको माइनस वाला साइन, इससे क्या करोगे, जूम आउट करोगे, समझो इससे क्या करोगे, जूम आउट करोगे, ठीक है। अगर आपको नया टैब खोलना है, कंट्रोल प्लस टी का प्रयोग करोगे, और आपको क्या करना है, अगर कोई हटाना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू करना होगा, ठीक है। ये चार मैंने आपको बताया, बहुत इंपॉर्टेंट है और जो आप लोग जनरली यूज भी कर सकते हो। सामान्य तौर पर जब आप लोग नेट पर काम कर रहे हो तो इसका प्रयोग भी कर सकते हो। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। यह उपयोगकर्ता को तीव्र, तीव्र गति पर इंटरनेट से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है। तो यहां पर मैंने आपको बताया था कौन सा, ब्रॉडबैंड बच्चा आपका कनेक्शन। जो ब्रॉडबैंड बच्चा आपका कनेक्शन होता है तो जो यूजर होगा, यूजर को क्या मिलता है, हाई स्पीड बच्चा आपका क्या देता है, इंटरनेट प्रोवाइड कराता है। कौन सा होगा आपका, तो ब्रॉडबैंड। बहुत बढ़िया, चलेगा। इसी तरह से आप लोग को लाइव क्लास में बने रहना, बहुत अच्छा बच्चा भी अच्छे जा रहे हैं आप सभी लोग। ट्विटर निम्न में से किसका उदाहरण है? Twitter is the example of which of the following. तो ये सोशल नेटवर्क आपका व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, ये सभी क्या है, सोशल नेटवर्क। आजकल देखते होंगे आप लोग, कंगना रनौत तो आपका अक्सर ट्वीट करती है या आपका महाराष्ट्र सरकार ट्वीट करती रहती है, ठीक है। तो हमने क्या कहा, ये एक सोशल नेटवर्क साइट है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। आईबीएम का पूरा नाम क्या है, आईबीएम की फुल फॉर्म क्या होती है? तो आईबीएम की फुल फॉर्म क्या होती है आपका, यहां पर राइट आंसर आएगा international business machine, international business machine. सभी लोग लाइक भी करते रहेगा। चलेगा, जितने लोग भी यहां पर लाइव है सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे। कोएक्सल केबल के माध्यम से इंटरनेट की सुविधा को उपलब्ध कराने की प्रक्रिया में क्या प्रयोग होता है? यहां पर देखिएगा हम लोग क्या कहते हैं, what is the process use to provide internet facility through आपका कोएक्सल केबल। अब यहां पर देखिएगा हमारे बच्चे तो डबल से ट्रिपल होने चाहिए थे, अब तक मैं देखता हूं कहीं पे आपको सिर्फ हिंदी में दिखने को मिलता है, तो यहां पर बोथ लैंग्वेज में अगर मिल रहा है तो आपको बहुत अच्छा ऑप्शन हो गया। दो दो ऑप्शन होने के बाद हमें तो डबल ट्रिपल होना चाहिए था, लेकिन हम दिन पर दिन कम होते जा रहे हैं, तो हमें ज्यादा से ज्यादा होना है। तो यहां पर राइट आंसर क्या आएगा, तो याद रखिएगा किसका प्रयोग होता है बच्चा आपका, क्वेश्चन नंबर 35। तो यहां पर क्या आएगा आपका, यानी कि कोएक्सल केबल के माध्यम से इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए मॉडेम का तो प्रयोग करेंगे हम लोग। किसका प्रयोग करेंगे, मॉडेम का प्रयोग करेंगे, समझ लो केबल मॉडेम का प्रयोग करेंगे, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे डबल लाइन स्पेसिंग के लिए। डबल लाइन स्पेसिंग के लिए मुझे कौन सी शॉर्टकट की, अगर मैं डबल लाइन स्पेस चाहता हूं तो उसके लिए शॉर्टकट की कौन सी चाहिए होगी मुझे, तो कंट्रोल प्लस टू का प्रयोग करूंगा। किसका, कंट्रोल प्लस टू। अगर मुझे 1.5 समझ लो क्या चाहिए आपका स्पेस चाहिए तो कंट्रोल प्लस वन का प्रयोग करिएगा, यानी कि शब्दों के बीच में स्पेस चाहिए या मुझे दो लाइनों के बीच में स्पेस चाहिए, तो ये आपको देखने को मिलता है किसमें, तो कंट्रोल प्लस टू का प्रयोग करेंगे। चलेगा, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बढ़ेंगे, डॉट नेट आपका स्केप क्या है, आपसे पूछ रहा है what is the Netscape. समझ लो आपसे पूछा गया कि यहां पर डॉट नेट स्केप क्या है, तो आपको डॉट नेट स्केप आपका क्या मिलेगा, तो ये एक तरह से क्या होगा बच्चा आपका वेब ब्राउजर था जो 1994-96 में मार्केट में आया था आपका। समझो नेटस्केप को अगर आप लोग सर्च मारोगे तो ये एक वेब ब्राउजर था। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। नेक्स्ट आईएसडीएन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ये होता है आपका integrated service digital network, integrated service digital network, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट चलेंगे, इस तकनीकी के माध्यम से, कौन सी तकनीकी के माध्यम से, थ्रू the बच्चा आपका दिस टेक्निक आपका information transmitted by the converting data into optical form in आपका फ्रॉम the आपका वैलिड सिग्नल्स इन इज it, ठीक है। तो आपसे पूछा गया कि इस तकनीक के माध्यम से विद्युत संकेतों के रूप से डाटा को प्रकाशीय रूप में परिवर्तित किया जाता है और सूचना को संचारित किया जाता है, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, तो ये ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से, ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से। डी बिल्कुल सही आंसर आएगा, क्वेश्चन नंबर 39 का डी आंसर आएगा। इंटरनेट पर दो समान, इंटरनेट पर समान और या वस्तुओं को समझ लो लेन देन प्रक्रिया को क्या कहते हैं। इंटरनेट पर जो प्रोडक्ट की बात की गई, व्हाट इज द प्रोसेस, यहां पर transaction of the goods and यहां पर गुड्स ऑन द आपका इंटरनेट, ठीक है। तो लेन देन की प्रक्रिया को क्या कहेंगे हम लोग, ई कॉमर्स। आपको कहते हैं ना e commerce company Flipkart, e commerce company आपका अमेज़न, जितनी भी यानी कि ऑनलाइन तरीके से हम लोग क्या करें प्रोडक्ट्स को खरीद रहे हैं, ठीक है। तो इसे क्या कहेंगे, ई कॉमर्स कहते हैं ना हम लोग, e commerce company Amazon, e commerce company Flipkart. मैं वो कह रहा हूं क्वेश्चन आसान तब है जब हम लोग डायरेक्टली क्लिक होता है, ठीक है, बिल्कुल आसान भी नहीं है, हमें जब क्लिक होगा तब आसान होगा, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किन नेटवर्क उपकरणों को कंटेंट बच्चा आपका भी कहा जाता है, सॉरी यहां पर क्या दिया गया बच्चा आपका कंसंट्रेटर कहा जाता है। Which of the following network device are also called the concentrator, ठीक है, तो कंसंट्रेटर भी कहा जाता है आपका किसे, तो ये होगा हमारा हब। हमने एक नेटवर्क बच्चा पूरा का पूरा जाल बुना, उसे हम लोग क्या कहा, एक हब कह दिया हमने, ठीक है। तो डी बिल्कुल राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट चलेंगे, सामान्य जो आपका एंड्रॉइड एप्लीकेशन होता है इसका एक्सटेंशन क्या होता है, जो हमारा सामान्य एंड्रॉइड, आपने देखा होगा जब भी आप अपने फोन को क्या करते हो, अपलोड, अपग्रेड करते हो या रिस्टोर करते हो या अपडेट करते हो तो आपको दिख जाता है। तो एंड्रॉइड जो एप्लीकेशन है इसका एक्सटेंशन क्या होगा, चलो आप लोग बताएंगे इसका कमेंट्स करके। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 42 का आंसर क्या आया। क्वेश्चन नंबर 42, क्वेश्चन नंबर 42 का आंसर 42 का सी यहां पर आया बच्चा संदीप कुशवाहा, समझ लो आजाद भूमि उन्नाव से। बहुत बढ़िया, सबसे पहले जो मैं आंसर देख चुका हूं तो डॉट एपीके, डॉट एपीके इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे, इंटरनेट पर प्रयुक्त होने वाली मानक प्रोटोकॉल क्या होती है आपकी, यानी कि टीसीपी, यानी टीसीपी या आईपी, आईपी आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो टीसीपी का फुल फॉर्म बताएंगे कमेंट्स करके, हो सकता है एग्जामिनर आपसे पूछ ले टीसीपी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट बढ़ेंगे, सॉफ्टवेयर जिसका टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। मैंने आपको बताया ना, ऑफिस वर्क के लिए या कार्यालय कार्यों के लिए हम लोग क्या करते हैं, लिब्रा ऑफिस पैकेज का प्रयोग करते हैं, और किसका, एमएस वर्ड, जो एमएस ऑफिस पैकेज का प्रयोग करते हैं कार्यालय कार्यों के लिए। और उसके अंदर भी आपके क्या होते हैं, अलग अलग आपके प्रोग्राम होते हैं, एप्लीकेशन प्रोग्राम होते हैं आपके एमएस वर्ड। तो यहां पर मैं आपका बात करूंगा एमएस वर्ड या लिब्रा ऑफिस राइटर का प्रयोग करेंगे। चलेगा। वाईफाई का पूरा नाम क्या होता है, चलो देखते हैं वाईफाई का पूरा नाम क्या होता है। अगर आपसे पूछा जाए वाईफाई, तो वाईफाई की फुल फॉर्म क्या होगी, देखते हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आता है। क्वेश्चन नंबर 45, बिल्कुल सही आंसर जिस बच्चे ने यहां पर वायरलेस बच्चा आपका फाइडिलिटी आंसर दिया, वायरलेस बच्चा आपका फाइडिलिटी, इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग question number 46, what is the malware. आप लोगों ने अक्सर सुना होगा मेलवेयर, ठीक है ना, अभी वन्नस क्राई करके नाम सुना था हमने, वन्नस क्राई जो आपका मेलवेयर था, जिसके बाद से पूरा का पूरा यूरोपियन कंट्री में क्या हो गया था, जो बैंकिंग सिस्टम था वो लॉक हो गया था, ठीक है, और बिटकॉइन की डिमांड की जा रही थी, समझ लो। तो ये मेलवेयर कौन होता है, वन्नस क्राई करके, वन्नस क्राई मेलवेयर करके हमने सुना था, समझ लो। तो ये क्या होता है आपका, ये हमारे सभी प्रोग्रामों को डैमेज कर लेता है। अब program that damage the computer, computer में जो भी प्रोग्राम है, समझ लो, उन्हें डैमेज कर लेगा, हमारा सिस्टम ऑन ही नहीं होगा, इतना आपका जो मेलवेयर होगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, अब प्रोग्राम that damage computer, ठीक है, ये एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है। नेक्स्ट बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर दोनों की विशेषता बताता है? तो वो कौन होगा आपका, हाइब्रिड कंप्यूटर। जो राशियां होगी बच्चा आपका, ठीक है ना, जितने वेक्टर क्वांटिटी है उसे भी बताएगा और उसे डिजिटल क्वांटिटी में आपको बता देगा। तो ये क्या होगा आपका, हाइब्रिड कंप्यूटर। जैसे मैंने पेट्रोल पंप की बात करी थी, वो पहले आपका क्या होगा, लीटर में आपको बता, समझो लीटर को आपको उसने क्या करा, मेजर करा और उसे क्या कर दिया, डिजिट में बताया हमें एक लीटर दो लीटर करके, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंप्यूटर की पीढ़ी है, तो इनमें से क्या है आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले कंप्यूटर कौन से पीढ़ी के है? अच्छा कौन सी पीढ़ी में है? तो यहां पर आएगा आपका नन ऑफ these, यानी कि fifth generation, five G, fifth generation इसका राइट आंसर होगा। सभी लोग वीडियो को लाइक करिएगा, कम से कम 200 लाइक तो कर दीजिएगा। आप सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते हुए चलेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दिया गया, एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में उपयोग किए जाने वाला नया डिफॉल्ट फॉन्ट होता है, तो ये होता है आपका कैलिबरी करके। चाहे आप एमएस वर्ड में करो चाहे पावर पॉइंट में करो, आपको क्या दिखेगा, कैलिबरी दिखेगा, ठीक है। आज के लिए अंतिम क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने। हु इज द इन्वेंटेड बच्चा आपका फोर्टेन लैंग्वेज। फोर्टेन लैंग्वेज का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, ठीक है। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जो भी बच्चा कंप्यूटर के लिए आपका सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर कोर्स के लिए इच्छुक हो तो आप लोगों को EAD ONLINE CLASSES का मोबाइल एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पर जाकर, ठीक है। और UPPCL TG2 के लिए जो कंप्यूटर ज्ञान है बच्चों, वहां पर फुल वीडियो कोर्स आपका, समझ लो, वहां पर क्लास और प्रैक्टिस पेपर भी आप लोगों को प्रोवाइड की जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी की सारी पहले से ही आपका रिकॉर्डेड क्लास है, तो ये आपको देखने को मिल जाएगी। जो भी बच्चा इच्छुक हो तो यहां से बच्चा आप लोग परचेज कर सकते हो, ठीक। EAD ONLINE CLASSES का मोबाइल एप्लीकेशन आप लोग है, ये आपका डेस्कटॉप पे भी अवेलेबल है, डेस्कटॉप पे भी यूज कर सकते हो आप लोग और मोबाइल पे भी यूज कर सकते हो। सभी लोग अपने मार्क्स शेयर करेंगे, आप लोग कमेंट्स बॉक्स अपने मार्क्स बताएंगे और रेगुलर क्लास में आप लोग डेली बने रहेंगे। डेली आप लोगों की क्लास साढ़े सात बजे स्टार्ट होती है और आप लोगों के एक ही सवाल रहता है कि सर कब टेक्निकल शुरू करेंगे, तो मैंने आपको बताया ना सर आप लोगों को जल्दी से अपडेट कर देंगे कौन सी क्लास कौन से समय पे होगी, सर कौन सी क्लास लेंगे, कब लेंगे, कौन से एग्जाम के लिए लेंगे, उसके लिए आपको अपडेट कर दिया जाएगा। अब सर देहरादून में आ चुके हैं तो आप लोगों को शायद हो सकता है कल में या संडे में आप सर को आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। हाँ मैंने बताया ना आपको सर यहाँ पे नहीं थे कुछ समय पहले, आउट ऑफ सिटी थे, अपने बहुत सारे काम होते हैं, मैंने आपको बताया। पढ़ाई के साथ साथ देखिएगा पूरे साल भर आप लोगों के लिए तो कम से कम संडे होता है, हमारे लिए तो संडे भी नहीं होता है, संडे को भी क्लास होती है, रिकॉर्डेड क्लास होती है। तो इस दौरान मुझे लगता है कि पिछले दो साल में पहली बार सर चार दिन के लिए छुट्टी ली होगी, समझ रहे हो। तो याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो सर जल्दी आपको अपडेट कर देंगे, तो अपडेट आपका यानी कि इस तरह की क्लासेस कब होगी, कौन सी क्लासेस होगी, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं। रेगुलर साढ़े सात बजे क्लास में बनेंगे आप लोग, रेगुलर आपकी क्लास चलती है। प्रैक्टिस क्लास को बिल्कुल मिस मत करिएगा। जो स्टूडेंट डेडिकेशन के साथ, जिसका टारगेट है कि मुझे इस बार ये एग्जाम क्लियर करना। अभी मैं देख रहा था, सर ने भी बताया कि इस बार अगर एग्जाम आए, पोस्ट आई है, एग्जाम होता है तो हमें हंड्रेड परसेंट क्लियर करना है। नेक्स्ट टाइम का हमें ऑप्शन देना ही नहीं है, ठीक है। तो चलेगा, आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करेंगे। आप सभी लोग कल मॉर्निंग में मिलेंगे साढ़े पांच बजे करंट अफेयर क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद। विपिन यादव जी ने बताया कि 50 में से 30, वेद प्रकाश जी ने बताया 29। यहाँ पे राजकुमार जी आपने 12 मार्क्स बताए। देखिए यहाँ पर विष्णु प्रताप बच्चे ने बताया 50 में से 45, बहुत बढ़िया। ये देखिएगा यहाँ पर बहुत सारे बच्चे ऐसे भी है कि अच्छा कुछ बच्चे बाद में आए थे। ओके विनय कुमार जी आपका मैसेज मैं पढ़ चुका हूं और हमारी टेक्निकल टीम देख चुकी है, बहुत बढ़िया। अशोक कुशवाहा बच्चे ने बताया मुझे कि 50 में से 35 मार्क्स आए, बहुत बढ़िया। इसी तरह से स्कोर करना आप लोगों को, ठीक है।